तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और स्वागत है आप सभी का फिर से आपके ही अपने इस यूट्यूब चैनल tech India pe में। और इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि google drive एप्लीकेशन में अपना document file kaise save किया जाता है। दोस्तों अगर आप भी यहां से google drive एप्लीकेशन का यूज़ करते हो और आप उस google drive एप्लीकेशन में अपना document file save या फिर अपलोड करके रखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को पूरे फुल स्टेप के साथ बताने वाला हूं कि google drive एप्लीकेशन में अपना document file kaise save किया जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना देर के सबसे पहले कर लेते हैं यहाँ से स्टार्ट। तो दोस्तों google drive एप्लीकेशन में अपना document file save करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ध्यान से देखना, वीडियो स्किप करोगे कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर google drive एप्लीकेशन को ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके के पेज आ जाएंगे एंड यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो नीचे के साइड में सबसे पहले आपको होम का ऑप्शन मिल जाएगा, उसके बाद स्टार्ट डेट, उसके बाद यहाँ शेयर, कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिल जाते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों अपना कोई भी यहाँ से document file save करके रखना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, होम पेज के ऊपर आना है एंड उसके बाद आपको न्यू के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं। सिंपली आपको यहाँ पर अपलोड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप अपलोड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएंगे। सबसे पहले आपको अपना फोटोज़ वगैरह देखने को मिल जाएगा। अब उसके बाद सिंपली आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो अपलोड करके यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ चुके हैं। सबसे पहले आपको रिसेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जो भी आपने रिसेंट में यहाँ रखा होगा वो देखने को मिलेगा। उसके बाद इमेज है, उसके बाद वीडियो है, ऑडियो है एंड उसके बाद लास्ट में यहाँ से डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है। तो डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना, जैसे आप डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करोगे यहाँ पर दोस्तों आपको अपना यहाँ से फाइल देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपने जिस फाइल में अपना document file save कर रखा है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लो। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने अपना फाइल सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आप जो भी सेव करना चाहते हो उसको यहाँ से सेव कर दो। जैसे सेव करोगे यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ऊपर के साइड में ये डॉक्यूमेंट यहाँ से आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप google drive एप्लीकेशन में अपना document file यहाँ पर सेव करके रख सकते हो, ठीक है। I hope कि आप लोगों को सारी बात समझ में आ गई होगी और उम्मीद करते हैं कि आप सीख चुके होंगे कि google drive एप्लीकेशन में document file kaise अपलोड किया जाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना, क्योंकि गाइस यहाँ पर आप सभी को इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मिलते रहेंगे। तो फिर आज के इस वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं कुछ ऐसे हेल्पफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।